Hello everyone, welcome back to my new blog. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप लोग हमेशा की तरह खुश और मस्त होंगे। तो देखिए आज हम कहाँ पे घूमने आए हैं और कितना एंजॉय किया, बहुत मज़ा आया। तो प्लीज़ वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, आज का ब्लॉग बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो प्लीज़ बने रहिए हमारे साथ और आपको हम बताते हैं हम कहाँ घूमने आए हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम लोग पहुँच गए हैं और गाड़ी वगैरह पार्क कर दी है। और मैंने रास्ते का वीडियो नहीं बनाया था क्योंकि बहुत तेज़ धूप थी, काफ़ी तेज़ धूप थी, जबकि फोर थर्टी फाइव ओ क्लॉक का टाइम हो चुका था, लेकिन फिर भी धूप बहुत तेज़ थी। गर्मियों का टाइम है तो धूप सेवन ओ क्लॉक के पहले कहाँ जानी है। और ये देखिए हम लोग अंदर पहुँच गए हैं। तो देखिए हम लोग आज कहाँ पे घूमने आए हैं, तो यहाँ पे देख के पता चल रहा होगा कि हम लोग पार्क घूमने आए हैं। और ये कौन सा पार्क है, इस पार्क का नाम है इंद्रप्रस्थ पार्क और ये दिल्ली में है। बहुत ही सुंदर है, बहुत ही अच्छा है, बहुत मज़ा आया, हम लोगों ने बहुत इंजॉय किया। और इतना इंजॉय किया कि आए थे तो जाने का मन ही नहीं कर रहा था। और हम लोग काफ़ी टाइम तक यहाँ पे थे, दो तीन घंटे चार घंटे यहाँ पे हम लोगों ने एंजॉय किया। और देखिए कितने सुंदर सुंदर से फ्लावर वगैरह लगे हुए थे। और अब यहाँ से अंदर जाएंगे तो यहाँ पे देखिए बच्चे भी खूब मस्ती कर रहे हैं, काफ़ी अच्छा लगता है, बच्चे अच्छे से एंजॉय कर लेते हैं। और देखिए व्यू कितना सुंदर लग रहा है, तो मुझे तो ऐसी जगह बहुत पसंद है। और यहाँ पे चलते हैं ऊपर, आप लोगों को दिखाते हैं ऊपर क्या है। तो धूप तो बहुत तेज़ थी, तो ऐसे मतलब आंखें खोलने का मन नहीं कर रहा था, वीडियो बना रही थी लेकिन आंखों में इतनी तेज़ धूप लग रही थी। और यहाँ पे देखिए बच्चे बॉल वगैरह लेके आए थे खेलने के लिए, काफ़ी इंजॉय किया बच्चों ने। और ये देखिए यहाँ पे Buddha भगवान की फ़ोटो है, तो यहाँ पे दो तीन उनके स्टैचू हैं यहाँ पे। और ये देखिए ऊपर से व्यू कितना सुंदर लग रहा है, बहुत सुंदर लग रहा है। तो देखिए यहाँ पे Buddha भगवान स्लीपिंग कर रहे हैं। और इसी तरह से उनकी दो तीन पिक यहाँ पे थी, एक ये है और एक सामने थी। तो बस यहाँ से हम लोग घूम लिए थे, देख लिया था, काफ़ी था लेकिन हम वीडियो लॉन्ग हो जाता है तो मैंने काफ़ी कट कर दिया था। तो ये देखिए अब यहाँ से हम लोग नीचे जा रहे हैं, सभी खूब मस्ती किए, एंजॉय किए। और ये देखिए यहाँ पे आ गए हैं बाहर। तो हम लोग वेट कर रहे थे, उन बच्चे को जूते वूते पहना रही थी, साथ में जो आए थे। हम लोग साथ ही जाते हैं, कहीं अकेले कहीं घूमने का मन नहीं करता है, कहीं भी जाओ तो दो चार लोग रहते हैं ना, तो अच्छे से इंजॉय हो जाता है और एक दूसरे से बातें करते हुए अच्छा लगता है। तो हम लोग साथ ही जाते हैं, कहीं भी जाते हैं। मार्केट भी जाना होता है ना तो हम अपनी फ्रेंड को ले लेते हैं और साथ में चले जाते हैं, हर जगह साथ में जाते हैं। तो यहाँ पे बस हम लोग देख रहे थे सब। और देखिए कितना सुंदर व्यू, मुझे व्यू बहुत अच्छा लगता है, हरा भरा तो मुझे बहुत ही पसंद है। तो बस यहाँ पे देखिए बच्चे पप्पी वगैरह <laughs> देख रहे थे। मेरी बेटी को पप्पी बहुत पसंद है, वो तो जहाँ देखती ना बोलती मुझे पप्पी चाहिए मुझे, और मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद है, मुझे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते पप्पी वप्पी। तो यहाँ पे देखिए बच्चे वगैरह प्यास भी लग गई थी इन लोग को, क्योंकि धूप बहुत तेज़ थी तो पानी वगैरह पी रहे थे। और चलिए आप लोगों को आगे ले चलते हैं, दिखाते हैं क्या-क्या है। तो चलिए आप लोग भी इंजॉय करते रहिए, बहुत ही इंजॉय करने वाले हैं हम लोग, बहुत ही मज़ा आया। तो आप लोग भी इंजॉय करिए, इसकी मत बिल्कुल भी मत करिएगा। तो चलिए इंजॉय करिए और घुमाते हैं साथ साथ आपको भी, घूमते रहिए हमारे साथ। और वहाँ से घूम के अब हम लोग आ गए हैं बाहर, तो बाहर भी चलते हैं। यहाँ पे देखिए कितने अच्छे अच्छे फ्लावर लगे हुए हैं। और ये मुझे <laughs> बता रहे थे, मुझे गार्डनिंग के बारे में बिल्कुल भी नहीं पता है, पेड़ पौधों के बारे में। और इन्हें तो बहुत पसंद है, बहुत पेड़ पौधों का शौक़ है, लेकिन अभी तो हम लोग ऐसी जगह पे रहते हैं ना, इतनी ज़्यादा गार्डनिंग नहीं कर सकते हैं। बट कभी आप परमानेंट अपने घर पे रहेंगे तो <laughs> इनको तो बहुत पसंद है, तो पक्का गार्डनिंग करेंगे। और ये देखिए यहाँ पे बस हम लोग जा रहे थे बाहर घूमते हुए और देखते हैं क्या-क्या है। तो एंजॉय करिए आप लोग भी, देखिए बहुत सुंदर है, मुझे तो बहुत अच्छा लगा। और ये देखिए यहाँ पे आ गए हैं बच्चे, झूला वगैरह देख के बच्चे नहीं मानते, जबकि डेली पार्क में जाते हैं घूमने, लेकिन इन लोग को तो कहीं भी दिख जाए बस <laughs> झूलना है, खेलना है तो खेलना है। तो बस यहाँ पे बच्चे झूला वगैरह झूल रहे थे और इन्हीं को थोड़ा बहुत इंजॉय करा के फिर हम लोग आगे चले गए थे। तो यहाँ पे बच्चे सभी थे, बेटा था और साथ के भी बच्चे थे जो आए थे, सभी झूला वूला झूल रहे थे जो भी करना था। और उसके बाद हम लोग जा रहे थे आगे, काफ़ी बड़ा पार्क है तो वही बस घूमते हुए नज़ारा देखते हुए जा रहे थे। तो देखिए कितना हरा भरा बहुत सुंदर है। पास में जो भी रहते हैं ज़रूर आइएगा, ज़रूर घूमिएगा इस जगह पे, काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे देखिए बच्चे कितना एंजॉय कर रहे हैं, बॉल लेके आए थे और अच्छा भी लग रहा था, हम लोगों ने भी खूब एंजॉय किया। तो चलिए आप लोग भी देखते रहिए, एंजॉय करते रहिए हमारे साथ। और देखिए यहाँ पे बहुत लोग आते हैं, काफ़ी भीड़ थी। तो चलिए आगे और ले चलते हैं, देखते हुए चलते हैं। बस यही है सब हरा भरा, लेकिन अच्छा लग रहा था। घूमते रहो जंगलों जंगलों में।
तो यहाँ पे देखिए मेरा बेटा बॉल लेके आया था और ख़ुद थोड़ी देर खेल के कहीं हमको पकड़ा रहा था, कहीं अपने पापा को पकड़ा रहा था। तो हम लोग भी बॉल से खेल रहे थे, एंजॉय कर रहे थे थोड़ा बहुत। हमने कहा चलो बॉल है तो हम लोग खेल लें, क्या दिक्कत है। तो बस वही एंजॉय करते हुए बस यहाँ पे अब हम लोग बैठेंगे, क्योंकि काफ़ी घूम लिया था तो घूमते घूमते बच्चे वगैरह रहते तो थक जाते हैं। तो बस यहाँ पे बैठने की जगह ढूंढ रहे थे कि थोड़ी देर बैठते हैं। तो बस यहाँ पे बैठेंगे थोड़ी देर और फिर देखते हैं और क्या-क्या करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग डिनर वगैरह भी बना के लेके आए थे, क्योंकि <laughs> हम लोगों ने प्लान किया था कि चलो आज डिनर बना के लेके चलते हैं और वहीं पे खाएंगे। अच्छा लगता है ना पार्क में घूमने जाओ और वहाँ पे कुछ खा पी के आओ तो अच्छा लगता है। हमने कहा चलो आज घर का ही बना के लेके चलते हैं, घर वहीं बैठ के खाएंगे, रोज़ तो बाहर खा के आते हैं, बट आज बना के लेके चलते हैं और वहीं पे खाएंगे। तो देखिए बच्चे कितनी मस्ती कर रहे हैं और कितना अच्छा लग रहा है। तो यहाँ हम लोग भी <laughs> कोई अपनी वीडियो शूट कर रहे थे, अच्छा लग रहा था। तो थोड़ी सी हम लोगों ने भी अपनी वीडियो शूट कर ली थी। और ये देखिए छोटू छोटू से चुन्नू मुन्नू। और ये देखिए यहाँ पे हम लोग का डिनर भी चालू हो गया था, क्योंकि टाइम हो गया था, सिक्स थर्टी के ऊपर हो गया था। तो हम लोगों ने सोचा खा पी लेते हैं फिर चलते हैं घर, क्योंकि पहुँचते पहुँचते एट थर्टी या नाइन ओ क्लॉक तो हो ही जाएगा। तो यहाँ पे देखिए हम लोग पूड़ी सब्जी और खीर बिरयानी और अचार लेके आए थे। तो कुछ फ्रेंड बना के लेके आई थी, कुछ मैं बना के लेके आई थी। तो पूड़ी और खीर मैं बनाई थी और बिरयानी और सब्जी फ्रेंड बना के लेके आई थी। तो यहाँ पे देखिए हम लोग खा पी रहे हैं, खा पी के <laughs> इंजॉय कर रहे हैं। बहुत अच्छा लग रहा था, इतना अच्छा लग रहा था, मतलब घर पे भी खाते लेकिन जैसे यहाँ खा रहे थे ना एक अलग ही फीलिंग आ रही थी, मतलब बहुत अच्छा लग रहा था। और मेरा बेटा बोल रहा था अच्छे से <laughs> वीडियो शूट हो रहा है। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है, लग रहा है ना बहुत सुंदर। बहुत मज़ा किया, बहुत अच्छा लगा।
जो जेंट्स लोग जो जाते हैं ना कहीं घूमने उमने
तो चलिए यहाँ पे खाना वगैरह हो गया है और हम लोग चलते हैं आगे। और देखिए हमारे हस्बैंड जी क्या बोल रहे हैं, सुन लीजिए आप लोग भी।
तो इसीलिए जाते हैं। बैग टांगना, बोतल पकड़ना, चप्पल उतारना, जूते उठाना।
ये सुन लो इनकी कहानी, सुना दो, सुना दो ना।
हमारा हमारा एक वो था, एक टीचर है हम लोग पढ़ाता है, तो उसने पता क्या बोला, बोला जब हस्बैंड वाइफ या कोई भी कहीं जाते हैं घूमने तो जो उसके साथ हस्बैंड होता है उसका सिर्फ काम एक ही होता है, जूते उठाओ, बैग उठाओ, बोतल उठाओ, मैडम की फोटो खींचो।
यही काम। बोला।
तो यहाँ पे देखिए, सुन लिया आप लोगों ने मेरे हस्बैंड क्या बोल रहे हैं कि हस्बैंड लोग जो साथ में जाते हैं उनका बस यही काम होता है। तो बस हम लोगों ने घूम लिया था और अब घर जाने की तैयारी कर रहे थे क्योंकि टाइम हो रहा था, अंधेरा होने वाला था। और यहाँ पे बच्चे सैंडल वगैरह पहन रहे थे। और ये देखिए मेरी बेटी किसी से भी फ्रेंडशिप कर लेती है, कोई भी मिल जाता है, इसकी फ्रेंडशिप बहुत जल्दी हो जाती है। तो बस यहाँ पे देखिए, और मच्छर भी बहुत ज़्यादा लगने लग गए थे, शाम का टाइम हो गया ना था तो मच्छर बहुत ज़्यादा लग रहे थे। तो बस यहाँ पे देखिए पापा अपनी बेटी को खिला रहे हैं और बस थोड़ी देर में निकल लेंगे यहाँ से। और आप लोगों को नाइट का भी व्यू दिखाते हैं। देखिए बच्चे, और ये मेरी बेटी देखिए डांस कर रही है। <laughs> इसको एक डांस सीख ली है तो सारा दिन वही डांस करती है। तो बस ये देखिए नाइट व्यू, और बस दिखाते हुए आपको ले चलते हैं बाहर क्योंकि हम लोग को घर पहुंचते पहुंचते टाइम हो जाएगा काफ़ी। और बहुत मज़ा आया, बहुत इंजॉय किया, काफ़ी अच्छा लगा। तो नाइट में तो और भी अच्छा लगता है, तो नाइट में थोड़ी देर ही रुके थे। तो बस यहाँ पे देखिए फिर पप्पी मिल गया है, तो मेरी बेटी को पप्पी चाहिए और डरती छूने में बहुत है लेकिन चाहिए इसको। बहुत रो रही थी कि ले चलो इसको, और मुझे ये बिल्कुल भी नहीं पसंद है, मुझे इनसे बहुत डर लगता है, मैं बहुत डरती हूँ। तो बस देखिए अब आ गए हैं बाहर की तरफ, अब बस गाड़ी में बैठेंगे और जाएंगे घर। तो बस थोड़ी ही देर में घर पहुंचने वाले हैं और यहीं पे करेंगे अपने ब्लॉग का एंड। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी या ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए आप लोग खुश रहें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें और अपनों का। तो तब तक के लिए bye bye, thank you for watching, take care.